परिजये आवशक्ताओं की प्राप्ति के लिए जरूरी है। इसके अतरिक सूर्य से मिलने वाली उर्जा भी प्रिथवी पर रहने वाले जीवों के लिए आवशक है। वायु मंदल, जल मंदल और स्थल मंदल के घटक है। जीवन मंदल का भौतिक भाग तीन मुख्य समुहों में विभाजित किया गया है। स्थल मंदल, जल मंदल और वायु मंदल। स्थल मंदल में प्रिथवी की सबसे बहरी परत यानी परपटी या क्रस्ट के ठोस घटत, जैसे मृदा, चट्टान और खनिच शामिल होते हैं। केवल प्रित्वी की सबसे बहरी परत जिसे मृदा भी कहते हैं, में जीवित जन्तु पाई जाते हैं, तथा ये जीव मंडल का एक भाग बनाती है। तालाब, नदिया, जील और समुद्र सभी जल मंडल के जलिय घटकों में शामिल है। जल प्रित्वी के सतह का लगभग 75 प्रतिशत भाग घेरता है। जल भूमिगद भी पाया जाता है। वायू मंडल एक कंबल की तरहा जल मंडल और स्थल मंडल के आसपास गैस का आवरन बनाता है। वायू मंडल प्रित्वी की सतह से कुछ किलोमीटर की उचाई तक फैला होता है। ये चार भागों में विभक्त होता है। शोब मंडल, समताप मंडल, ओजोन मंडल, आयन मंडल। इसलिए हम कहते हैं कि जीवन मंडल मुख्य रूप से दो घटकों से मिलकर बना होता है। जैविक घटक सभी जीवित वस्त्वे, अजैविक घटक यानि वायू, जल, तथम्रदा। उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। जीवन की श्वास वायू को समझना, जल वायू नियंत्रण में वायू मंडल की भुमिका को पहचानना, वायू की गति, पवन को समझना, वर्षा को समझना, वायू प्रदूशन को समझना, जल एक अध्भुत द्रव के गुणों को पहचानना, जल प्रदूशन को समझना, जीवन की श्वास वायू हम सभी जानते हैं कि वायू, नाइट्रोजन, ओक्सीजन, कार्बन डायोकसाइड तथा जल वाश्प का एक मिश्रण है इस मिश्रण के कारण ही पृत्वी पर जीवन संभव है पृत्वी की सतह पर अधिकांश मात्रा में नाइट्रोजन तथा ओक्सीजन उपस्तित है नाइट्रोजन 78 प्रतिशत, ओक्सीजन 21 प्रतिशत, कार्बन डायोकसाइड तथा अन्ने गैसे 0.03 प्रतिशत, निश्क्रिय गैसे ओर्गन 0.93 प्रतिशत हम ये पहले से ही चानते हैं कि जीवधारी युकेरियोटिक या प्रोकेरियोटिक कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं इसलिए कोशिकाओं को गुलुकोज अडों के विखंडन तथा अपने क्रिया कलापों के लिए उर्जा प्राप्त करने के लिए ऑक्सीजन की आवशक्ता होती है इसके परिणाम सो रूप कार्बन डायोकसाइट का निर्मान होता है एक अन्य प्रक्रिया जिसके परिणाम सो रूप ऑक्सीजन की खपत तथा कार्बन डायोकसाइट का निर्मान होता है देहन की प्रक्रिया कहलाती है जो कि या तो मानव क्रिया कलापूं अथवा जंगलों में लगी आग का परिणाम होती है हाला कि विभिन क्रिया कलापूं दुआरा कार्बन डाय ओक्साइट का एक बड़ी मात्रा में निर्वान होता है किन्दू फिर भी वायू मंडल में कार्बन डाई ओक्साइट का प्रतिशत कुल प्रतिशत का एक छोटा सा भाग ही है कार्बन का यह प्रतिशत सीमित इसलिए है क्योंकि कार्बन डाई ओक्साइट दो विधियों से स्थिर हो दी है पहला, हरे पौधे इसे ग्रहण करके सूरे के प्रकाश तथा क्लोरोफिल की उपस्थिती में गुलुकोज में बदल देते हैं दूसरा, बहुत से समुदरी जन्तू, समुदरी जल में घुले कार्बोनेट से अपने कवच बनाते हैं जल वायू नियंतरण में वायू मंडल की भूमिका जैसे कि हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि वायू मंडल प्रित्वी को एक कंबल की भाती ठकता है हम यह भी जानते हैं कि वायू उश्मा का एक कुछालक है वायुमंडल दिन में तापमान को अचानक बढ़ने से रोखता है वायुमंडल पृत्वी के औसत तापमान का दिन के समय और यहां तक की पूरे वर्ष भर लगभग नियत बनाए रखता है और रात के समय उश्मा को बाहरी अंत्रिक्ष में जाने की दर को कम करता है पृत्वी तथा चंद्रमा सोरे से लगभग समान दूरी पर हैं किन्तु चंद्रमा की सतह जहां वायुमंडल नहीं है उस पर तापमान माइनस 190 डिग्री से 110 डिग्री सेल्सियस के मध्धे रहता है वायु की गति पावन तुम मैंसे कितने लोग समुद्र तट यानी समुद्र के किनारे पर खुमने गए हो? तुम सभी ने शाम को बहने वाली ठंडी समीर को महसूस किया होगा तथा गर्म दिन के बाद इन समीरों से मिलने वाली राहत को भी महसूस किया होगा इसी प्रकार गर्म मौसम के बाद जब वर्षा होती है तो हमें बहुत राहत मिलती है वायू की गती वायू के गर्म होने के कारण होती है तथा जब इस वायू में जलवाश्प उपस्तित होती है तो यह ठंडी समीर बन जाती है जलवाश्प जीवित प्राणियों के क्रिया कलापों और जल के गर्म होने के कारण बनती है स्थलिये भाग या जलिये भाग से होने वाले विकिरण के परावर्तन तथा पुनर विकिरण के कारण वायू मंडल गर्म होता है गर्म होने पर वायू में समवहन धाराएं उत्पन होती है जब वायू स्थल और जल के विकरण के कारण गर्म होती है, तब ये उपर की ओर प्रवाह करती है, जूंकि जल की अपेक्षा स्थल जल्दी गर्म होता है, इसलिए स्थल के उपर की वायू, जल के उपर की वायू की अपेक्षा तेजी से गर्म होगी. इसलिए अगर हम तटिये क्षेत्रों को दिन में देखते हैं तो पाते हैं किस धल के उपर की वायू तीजी से गर्म होकर उपर उठना शुरू करती है जैसे ही यह वायू उपर की ओर उठती है वहां कम दाप का क्षेत्र बन जाता है और समुद्र के उपर की वायू कम दाप वाले क्षेत्र की ओर प्रवाहित हो जाती है एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र में वायू की गती पवनों का निर्वान करती है दिन के समय हवा की दिशा समुद्र से स्थल की ओर होगी रात के समय स्थल और समुद्र दोनों ठंडे होने लगते हैं चूंकि स्थल की अपेक्षा जल धीरे धीरे ठंडा होता है इसलिए जल के उपर की वायू स्थल के उपर की वायू से गर्म होगी हवा की सभी गतियां विभिन वायूमंडलिये प्रक्रियाओं का परिणाम है जो पृत्वी के वायूमंडल के असमान विधियों से गर्म होने के कारण होता है इन हवाओं को बहुत से अन्यकारक भी प्रभावित करते हैं, जैसे प्रिथ्वी की घूणनकती तथा बवन के मार्ग में आने वाली परवत श्रिंकलाएं। वर्षा जैसा कि हम सब जानते हैं कि गर्म, नम तथा उठने वाली वायू आसमान में बादलों का निर्मान करती हैं। इस प्रकार हम यह कह सकते हैं कि दिन के समय जलिये भाग के गर्म हो जाने से बादल बनते हैं। जब गर्म वायू उपर की ओर उठती है तो यह फैलती है तथा ठंडी हो जाती है। वादा वरण में ठंडी वायू जमीन की तरफ सिकुड़ जाती है। ठंडा होने के कारण हवा में उपस्थित जलवाश्प छोटी छोटी जलकी बूंदों के रूप में संखनित हो जाती है। वायू में उपस्थित धूल के करण नाभिक के रूप में कारे करते हैं तथा संखनन की प्रक्रिया प्रारंब हो जाती है। प्रापुमान काफी कम हो जाता है तब ये हिम वरिष्टी अथवा ओली के रूप में अवक्षेपित हो जाती है। वर्षा का पैटन पवनों के पैटन पर निर्भर करता है। भारत के बहुत बड़े भूभाग में अधिकतर वर्षा दक्षन पश्चिम या उत्तर पूर्वी मानसून के कारण होती है। हम मौसम सूचनाओं में अक्सर ये सुनते हैं कि बंगाल की खाड़ी पर वायू का दबाव कम होने के कारण कई क्षित्रों में वर्षा हुई। वायू प्रदूशन इन दिनों प्रदूशन शब्द बहुत ही प्रचलित हो गया है। लेकिन इसका मतलब क्या होता है। मैं तुम्हें बताता हूँ, हमारे वातावरण के भौतिक, रासाइनिक तथा जैविक गुणों में होने वाला कोई भी अवान्चिनिये परिवर्तन प्रदूशन कहलाता है। वायू, जल तथा म्रिदा में होने वाला प्रदूशन जीवन के विभिन रूपों पर कुप्रभाव डालते हैं। जबकि प्रदूशक एक ऐसा पदार्थ, रसाइन या कारक है जो की वातावरण में पहुँचकर मानव के जीवन पर बुरा प्रभाव डालता है। प्रदूशक को इस प्रकार भी परिभाशित किया जा सकता है कि यह एक गलत मात्रा में गलत इस्थान पर या गलत समय पर पाया जाने वाला एक घटक है। जीवाश्म इधन का दहन है। जीवाश्म इधन जैसे कोईला और पेट्रोलियम पदार्थों में नाइट्रोजन और सल्फर की बहुत कम मात्रा होती है। जब ये इंधन चलते हैं तब नाइट्रोजन और सल्फर भी इसके साथ चलते हैं तथा यह नाइट्रोजन और सल्फर के विभिन आकसाइड उत्पन करते हैं। इन गैसों का केवल सांस के रूप में लेना ही खतरनाक नहीं है बलकि ये वर्षा के जल में मिलकर अमलिये मात्रा को भी बढ़ा देता है। ये निलम बितकर्ण बिना जले कार्बन कर्ण या पदार्थ हो सकते हैं जिन्हें हाइड्रो कार्बन कहा जाता है। इन सभी प्रदूशकों की अधिक मात्रा में उपस्थिती द्रश्यता को कम करती है। विशेशकर सर्दी के मौसम में जल भी वायू के साथ संखनित होता है। इसे धूम कोरा कहते हैं तथा ये वायू प्रदूशन की ओर संकेत करते हैं। इन पदार्थों वाली वायू में सांस लेने से कैंसर, हिर्दै रोग या एलर्जी जैसी बीमारियां होने की संभावनाएं अधिक हो जाती हैं। जल प्रिथ्वी की सतह के सबसे बड़े भाग पर उपस्तित है और यह भूमी गद्भी होता है। जल की कुछ मात्रा जल वाश्प के रूप में वायू मंडल में भी पाय जाती है। पृत्वी की सतह पर पाय जाने वाले जल का कुल 97 प्रतिशत सागरों तथा महा सागरों में पाया जाता है. तथा यह जल ख्षारिये होता है. पृत्वी पर 1 प्रतिशत ही सच जल पाया जाता है. दो प्रतिशत शुद्ध जल बर्फ के रूप में दोनों धुरुवों पर तथा बर्फ से ढगे पहाड़ों पर पाया जाता है भुमिकत जल तथा नदियां जीलें तथा तालाबों में पाया जाने वाला जल भी स्वच्छ जल होता है स्वच्छ जल की उपलब्धता विभिनिस्थानों पर भिन भिन होती है गर्मी के मौसम में अधिकतर स्थानों पर जल की कमी हो जाती है जल का महत्व जल इसलिए आवशक है क्योंकि सभी जीवों को जल की जरूरत है सभी कोशिकी ये प्रक्रियाएं जलिये माध्यम में होती है सभी प्रतिक्रियाएं जो हमारे शरीर में या कोशिकाओं के अंदर होती है वह जल में घुले हुए पदार्थों में होती है शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में पदार्थों का सववहन खुली हुई अवस्था में होता है इसलिए जीवित प्राणी जीवित रहने के लिए अपने शरीर में जल की मात्रा को संतुलित बनाए रखते हैं स्थलिये जीवों को जीवित रहने के लिए शुद्ध जल की आविशक्ता होती है क्योंकि खारे जल में नमक की अधिक मात्रा होने के कारण जीवों का शरीर उसे सहन नहीं कर पाता है इसलिए प्राणियों और पौधों को पृत्वी पड़ जीवित रहने के लिए आसानी से जल उपलब्धी के स्रोध आवशक हैं जल प्रदूशन क्या तुम्हें पता है कि जल प्रदूशन जल में कुछ ऐसे पदार्थों के मिलने के कारण होता है जो की जल की गुणवत्ता को कम करते हैं जिससे ये स्वास्त पर भी कुप्रभाव डालता है जल उन कीट नाशकों और उर्वर्कों को भी घुल लेता है जिनका उप्योग हम खेतों में करते हैं अतहा इन पदार्थों का कुछ प्रतिशत भाग जल में चला जाता है हमारे शहर या नगर के नाले का जल और उद्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द् जलाशे में वापस लोटा दिया जाता है। जब बांध से जल को छोड़ा जाता है, तब नदियों के जल के तापमान पर भी प्रभाव परता है। गहरे जलाशे के अंदर का जल सूरे के द्वारा गर्म उपर की सतह के जल की तुल्ना में शीतल होगा। ये सभी जलाशेयों में पाय जाने वाले जीवों के प्रकार को विभिन प्रकार से प्रभावित कर सकते हैं। ये कुछ जीवों की वृध्धी को प्रोसाहित करते हैं, तो कुछ को हानी पहुचा सकते हैं। ये इस प्रणाली में उपस्थित विभिन जीवों के संतुलन को बिगाड़ सकते हैं। जल प्रदूशन निम्न प्रभाव उत्पन करता है। जल आशियों में अनेचिक पदार्थों का मिलना। ये रोक पहलाने वाले जीव जैसे हैजा पहलाने वाले बैक्तिरिया भी हो सकते हैं। इच्छित पदार्थों को जलाशयों से हटाना, किसी भी तरह का परिवर्तन जो इस घुली हुई आक्सीजन की मात्रा को कम करता है, उसका जलिये जीवों पर विपरीद प्रभाव पड़ता है, जलाशय से अन्य पोशक की कमी भी हो सकती है, तापमान में परिवर्तन, जलिये जीव जिस जलाशय में रहते हैं, वे वहां के एक विशिष्ट तापमान के अनुकूल होते हैं, और उस तापमान में अचानक परिवर्तन उनके लिए खतरनाक होगा, या प्रजनन की प्रक्रिया को प्रभावित करेगा, विभेन प्रकार के जन्तूओं के अंडे और लार्वा तापमान परिवर्तन के प्रती सम्वेदन शील होते हैं क्या आप जानते हैं? Statue of Liberty, SO2 तथा NO2 एवं ताज महल मथुरा रिफाइन्डी से निकलने वाले SO2 के द्वारा प्रभावित हो रहे हैं SO2 से अस्थमा तथा प्रोंगाइटे साधी होने की संभावना बढ़ जाती है 1920 में जापान में 200 लोग इटाई-इटाई रोग के प्रभाव के कारण मर गये थे जोकी कैडमियम विश के कारण हुई थी 1989 से 5 जून को विशुपरिया वरंड दिवस के रूप में मनाया जाता है 16 सितंबर को ओजून परत के बचाओ का अंतरराश्टिय दिवस के रूप में मनाया जाता है अक्टूबर का प्रथम सप्तह वन्ने जीवन सप्तह के रूप में मनाया जाता है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं प्रिथ्वी पर जीवन म्रिदा वायू, जल तथा सूरे से प्राप्त उर्जा जैसी संपदाओं पर निर्भर करता है स्थल और जलाशयों के उपर विशम रूप से वायू के गर्म होने के कारण पवने उत्पन होती है जलाशयों से होने वाले जल का वाश्पी करण तथा संखनन हमें वर्षा प्रदान करता है किसी क्षेत्र में पहले से विद्द्यमान वायू के रूप पर होने वाली वर्षा का पैटन निर्भर करता है